नमस्कार दोस्तों, हेल्प टू एवरीवन में आप लोगों का स्वागत है। I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपके फैमिली भी बहुत अच्छे होंगे। आप लोग वैक्सीन लगवा ले कोरोना का, क्योंकि ये बहुत सिचुएशन ख़राब होने वाली भी है। फिर से सुनते हैं न्यूज़ में देश जैसा सुनते हैं, तो इसीलिए आप लोग सेफ रहे, जहाँ भी रहे सेफ रहे और आप पौष्टिक आहार ले ताकि आपका बॉडी बना रहे। और चलिए तो ठीक है, हम आज एक और जॉब के बारे में, NOTIFICATION के बारे में बोलने वाले हैं, जो कि एक नए कंपनी में आए हैं। तो चलिए हम लोग डायरेक्ट उसी का देखते हैं, वैकेंसी का किसके बारे में है, क्योंकि आप देखेंगे नहीं तो पता नहीं चलेगा, डायरेक्ट दिखाते हैं। देखिए ये है INSTRUMENTATION LIMITED कंपनी है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंटरप्राइजेज का कंपनी है। ये कंपनी का जगह का नेम है कांजी कोरे वेस्ट में है, पलक्कर, पलक्कर जगह का नाम है, ठीक है। ये फ़ोन नंबर दिए हुआ है, इस पर इंक्वायरी ले सकते हैं। ये ये रिक्वायर्स जो है वो ट्रेनिज के लिए आया हुआ है। तो यहाँ देख सकते हैं, मेल कर सकते हैं इसको। क्या कहता है, application are invited from candidates for engaging as trainees at Instrumentation Limited Palakkad in initially for a period of 6 month and further extendable for a maximum period of 3 years based on the satisfactory performance and requirement of the company having qualification mentioned below. Interested candidate may send their application by post or mail to the senior, uh, personnel officer P A, uh, P and A, uh, Instrumentation Limited, Kanjikode West, Palakkad. This one is pin code. या नहीं तो आप इस मेल आईडी पर भेज सकते हैं H R at the rate I L P G T dot com with self attested copies. मतलब जो भी आप, आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे उसको या तो मेल के द्वारा भेज सकते हैं या नहीं तो आप बाई पोस्ट भेज सकते हैं। अगर बाई पोस्ट भेजते हैं तो ये प-, आपको एड्रेस जो दिया हुआ है, अ, सीनियर पर्सनल, पर्सनल, अ, ऑफिसर के INSTRUMENTATION LIMITED Kanjikode West, अ, पलक्कर, ये पिन कोड है, डाल करके आप वहाँ सेंड कर सकते हैं। या नहीं तो आप फॉर्म फिलअप करके उसका स्कैनिंग करके उस सेल्फ अटेस्टेड भी कर लीजिएगा। सेल्फ अटेस्टेड का मतलब होता है साइन कर देना उस पर अपना, और साइन करके उसको फिर से स्कैनिंग करके उसको मेल कर देना है, ठीक है। मेल आईडी ये आपको बता दी है H R at the rate I L P G T dot com, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वालिफिकेशन के बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए ट्रेनीज के लिए क्या क्या है, इंजीनियर डिजाइन एंड इंजीनियरिंग के लिए है, जिसमें B E B tech mechanical with high first class that is 60% और एबव होना चाहिए। मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस और अप्रेंटिसशिप इन डिजाइन, या तो अप्रेंटिसशिप होना चाहिए या एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। Design and development of control valves और its allied product in design and Engineering department of any control valve industry में होना चाहिए आपके पास स्किल। उसके बाद स्किल रिक्वायरमेंट देख लीजिए क्या चीज़ का ज़रूरत है। Three D modelling software, solid work, AutoCAD ये सब आना चाहिए। उसके बाद capable of doing design calculation and preparation of technical documents, ठीक है। यहाँ और भी देख सकते हैं candidates who have completed apprenticeship training design and engineering में, उसका भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। Application should not be above the age of twenty eight, मतलब अट्ठाईस साल तक का एज के बच्चे का अपना अप्लाई कर सकते हैं, जो भी भाई है अट्ठाईस साल से बिलो जिसका भी एज है तो वो लोग फिलअप कर ले। और इसमें पोस्ट जो है फोर है और ट्वेल्व थाउजेंड ये आपका सैलरी है। सबसे अच्छी बात यह है कि आपको छः महीने का वो ट्रेनिंग फिर से देगी आप, उसके बाद तीन साल का ये तो सेटिस्फैक्ट्री मतलब ज़्यादातर रख ही लेते हैं हंड्रेड परसेंट समझिए, और वो आपको तीन साल कॉन्ट्रैक्ट पर रखेंगे। उसके बाद क्या होता है वो जाने के बाद आपको पता लगा, क्योंकि हम भी कभी नहीं गए, हमें जैसा NOTIFICATION मिलता है मैं उस अनुसार आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचा देता हूं, ताकि आप लोग जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो भर सके। चलिए दूसरा टेस्ट पोस्ट पोस्ट देखते हैं। <clears throat> ये भी ट्रेनिंग के लिए है, इंजीनियर कमर्शियल के लिए है। इसमें भी B B tech same like जो ऊपर में हम लोग बताए थे वही मांग रहा है। और इसमें अप्रेंटिसशिप वन ईयर का एक्सपीरियंस या मार्केटिंग सेल्स डिपार्टमेंट किसी में भी हो तो चल सकता है। उसके बाद स्किल रिक्वायरमेंट देख लीजिए, मैन्युफैक्चर बाय आईएलपी, क्या sufficient exposure to similar product being manufactured by ILP and be proficient in sizing and selection on the same. Good communication skill भी होना चाहिए। कमर्शियल मार्केटिंग सेल्स में अगर है तो वो भी चलेगा, या नहीं तो आप कैंडिडेट्स कमर्शियल डिपार्टमेंट किसी इंडोमेशन में है तो भी आपको चल सकता है, अप्रेंटिस की है वहाँ से तो भी चल सकता है। इसमें भी आपका अट्ठाईस साल एज होना ज़रूरी है, उससे कम होना ज़रूरी है। इसमें तेरह पोस्ट है और ट्वेल्व थाउजेंड आपका स्टार्टिंग सैलरी है। उसके बाद थर्ड में देखते हैं, इसमें ट्रेनी ड्राफ्ट्समैन का मैकेनिकल का है, जो कि diploma in mechanical engineering diploma के लिए फर्स्ट क्लास और ITI draftsman mechanic with NSC होना चाहिए, वन ईयर एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, component drawing and assembly drawing और preferably use to valve industry में होना चाहिए बाय यूजिंग ऑटोकैड या सॉलिड वर्क सॉफ्टवेयर। अगर आप दोनों में से है किस कोई भी है तो आप लोग इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें क्या कहता है, अगर अप्रेंटिसशिप भी किए हैं तो चलेगा आपका, ठीक है। इसमें पच्चीस साल मैक्सिमम एज मांगा गया है, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इसके लिए चार पोस्ट है, जिसके लिए नाइन थाउजेंड सैलरी है। तो ये रहा आपका, बस इतना ही था इसमें दिया हुआ NOTIFICATION में, मुझे इतना ही मिला है। I hope आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। आप लोग फिलअप करेंगे, जो भी एक्सपीरियंस बंदे होंगे या अप्रेंटिसशिप वाले होंगे वो लोग को पहुंचा दे यहाँ तक, उन लोगों को पहुंचा दे ताकि वो लोग फिलअप कर ले, क्योंकि बैठने से कुछ नहीं होने वाला है। हम बार बार बोल रहे हैं कि कभी भी समय वेस्ट ना करें, क्योंकि आपका समय बहुत मूल्यवान है। आपको कोई पैसे दे सकते हैं, सौ रुपये, दो सौ रुपये, चार सौ रुपये, हज़ार, दस हज़ार दे सकते हैं, बट आपको टाइम कोई नहीं देंगे। इसीलिए आप अपने टाइम को वैल्यूएबल को समझे और उसका इम्प्लीमेंटेशन करें, क्योंकि टाइम्स नेवर बेकम रिटर्न। ओके, तो उस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कीजिए और अपने लाइफ में ज़्यादा उन्नति कीजिए, क्योंकि यही टाइम है कुछ कर गुजरने का, नहीं तो फिर दोबारा टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि टाइम दोबारा रिटर्न नहीं मिलेगा आपको, कभी नहीं देगा टाइम आपको रिटर्न, आपको खुद ही रिटर्न होना पड़ेगा। खाली हाथ हो या भरे हाथ हो, जैसे आप मेहनत करेंगे उस हिसाब से आपका फल मिलेगा। तो बस इतना ही के लिए आज के लिए है। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इसी तरह से। जय हिंद, जय भारत।